Assalamualaikum फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी aloo ka paratha. बहुत इजी है, क्विक है और इसके अलावा बहुत मज़े के बनते हैं। चलें चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। रेसिपी के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, Anar dana 1 tbsp, नमक 1 tbsp, हरी मिर्चें 3 से 4 अदद, Chili Falk's 1 tbsp, Sabot dhaniya 1 tbsp और हाफ टी स्पून सुरख मिर्च, हरा धनिया, प्याज ऑमलेट कट है और पुदीना, इनको मैंने बारीक अच्छे से कट कर लिया है। हाफ़ के जी मैंने aloo लिए हैं, इनको बॉयल करके मैंने छील लिया है। और ये आटा है जो हम घर में यूज़ करते हैं नॉर्मल। सबसे पहले हम aloo को मैश कर लेंगे। इसके अंदर प्याज, हरा धनिया और पुदीना ऐड करेंगे। Anar dana डालेंगे, नमक डालेंगे और सुरख मिर्च डालेंगे। हरी मिर्चें डालेंगे, Chili Falk's डालेंगे और Sabot dhaniya डालेंगे। अब अमेज़े को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अमेज़ा अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसके paratha बनाएंगे। छोटा सा पेड़ा लेंगे और सिंपल जिस तरह रोटी का पेड़ा बनाते हैं उसी तरह पेड़ा बना लेंगे। रेगुलर रूटीन में जितनी हम रोटी बनाते हैं उससे हाफ इसका पेड़ा होगा। पेड़े मैंने तैयार कर लिए हैं। अब इसको हम बेल लेंगे। पहले इसके किनारों को बारीक करेंगे और बेल लेंगे। इसको मैंने बेल लिया है। अब हम इस पर स्टफिंग लगाएंगे, भरता लगाएंगे aloo का जो हमने तैयार किया था। आप चाहें तो ज़्यादा भी लगा सकते हैं और कम भी लगा सकते हैं। मुझे ज़्यादा पसंद है इसलिए मैं ज़्यादा लगा रही हूँ। भरता मैंने लगा लिया है। अब हम दूसरा पेड़ा पकड़ेंगे जो मैंने बेल के रखा था, छोटी सी रोटी। अब इस पर डालेंगे इस तरह से, इसे क्लोज़ कर देंगे और किनारों को अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि ये खुले ना। थोड़ा सा आटा लगाएंगे इस पर और दूसरी साइड पे भी लगाएंगे।
किनारों को अच्छे से प्रेस कर दें ताकि भरता जो है अमेज़ा वो बाहर ना निकले और इसको सिंपली बेल लेंगे। इसको हल्के हाथ से बेलेंगे ताकि ये फटे ना। इसको अच्छे से बेल लें और किनारों से भी बेल लें ताकि किनारे इसके बारीक हों। ये अच्छे से बेल चुकी है। तवा मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था, तवा गर्म हो चुका है। अब इस पर हम paratha डाल देंगे इस तरह से। एक साइड से जब बबल्स बनना शुरू हो जाए अब इसकी साइड चेंज कर दें। साइड चेंज करने के बाद अभी इसमें हम घी लगा देंगे। घी जो है वो पराठों के लिए बेस्ट है। वैसे तो ऑयल में भी बन सकते हैं, लेकिन घी से बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट आता है। किनारों पे भी लगा देंगे और इसकी हम साइड चेंज कर देंगे इस तरह से, और हल्का हल्का घुमाते हुए इसे हम सुरख कर लेंगे। अब दूसरी साइड पे घी लगाएंगे। घी आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा लगा सकते हैं। इसकी अब साइड चेंज कर देंगे। देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है और paratha हर तरफ से पक चुका है। अब हम इसको उतार लेंगे।
Aloo ka paratha तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है।
aloo ke parathe को मिंट सॉस के साथ और सिंपल योगर्ट के साथ सर्व करेंगे। अगर मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, मेरी वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।